हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, बथुआ हर सब्जी मार्केट में आसानी से मिल जाता है और देश भर में लोग बथुए का सेवन करते हैं। आप भी ज़रूर बथुए को खाते होंगे, लेकिन आपको केवल ये पता होगा कि बथुए को साग के रूप में खाया जाता है। अधिकांश लोगों को बथुए के औषधीय गुणों के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। क्या आपको पता है कि बथुआ एक औषधि भी है? आइए जानते हैं कि हरे रंग का ये पौधा आपके कितने काम आ सकता है और आप बथुए के प्रयोग करके किस किस रोग से लाभ पा सकते हैं। और इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। नंबर एक, कब्ज। बथुआ अमाशय को ताकत देता है, साथ ही कब्ज दूर करता है। बथुए की सब्जी दस्तावर होती है। कब्ज वाले लोगों को बथुए की सब्जी नित्य खानी चाहिए। कुछ सप्ताह नित्य बथुए की सब्जी खाने से सदा रहने वाला कब्ज दूर हो जाता है, शरीर में ताकत आती है, साथ ही फुर्ती बनी रहती है। नंबर दो, पेट के रोग। जब तक मौसम में बथुए का साग मिलता रहे, नित्य इसकी सब्जी खाएं। बथुए का रस या फिर उबला हुआ पानी पिएं, इससे पेट के हर प्रकार के रोग मिट जाते हैं। नंबर तीन, पथरी। पथरी हो तो एक गिलास कच्चे बथुए का रस में शक्कर मिलाकर नित्य इसका सेवन करें, पथरी टूटकर बाहर निकल आएगी। साथ ही अगर जुएं और लीखे हों तो बथुए को उबालकर इसके पानी से सिर धोएं तो जुएं मर जाएंगी तथा बाल साफ हो जाएंगे। नंबर चार, मासिक धर्म। मासिक धर्म रुका हुआ हो तो दो चम्मच बथुए के बीज को एक गिलास पानी में उबालें, आधा रह जाए तो वह छान कर पी लें। मासिक धर्म खुलकर साफ आएगा। आंखों में सूजन लाली हो तो प्रतिदिन बथुए की सब्जी खाएं। नंबर पाँच, बढ़ाता है पाचन शक्ति। भूख में कमी आना, खाना देर से पचना, खट्टी डकार आना जैसी समस्याओं के लिए बथुआ खाना फायदेमंद है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलूंगी एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.